हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों आज की जो क्लास है उसमें Applied Mathematics class 11 की जो एक्सरसाइज 10.1 का जो बाकी का पार्ट रह गया था वो पार्ट हम करने वाले हैं। लेकिन जैसे कि मैंने पिछले वीडियो में कहा था कि ये क्वेश्चंस करने से पहले हम एक कंसेप्ट और समझेंगे यहाँ पर limit का। अभी तक जो हमने क्वेश्चंस करे थे उनके अंदर आपको एक फंक्शन मिलता था, एफ एक्स एक फंक्शन होता था, उस फंक्शन में आप limit अप्लाई करते थे, डायरेक्ट अप्लाई करते थे या फिर रेशनलाइज करते थे या फैक्टराइज करते थे या कोई प्रॉपर्टी यूज करके फिर हम उसको सॉल्व करते थे। लेकिन क्या होगी अगर आपके पास दो फंक्शन आ जाएं, ठीक है, फंक्शन तो एक ही है लेकिन जो उसका डोमेन है उस डोमेन के हिसाब से दो अलग अलग फंक्शन दे रखे हैं, तो आपको पहले यहाँ पर चेक करना पड़ेगा कि कौन सा फंक्शन आपको लेना चाहिए। जैसे आप फंक्शन लिखा है एक्स स्क्वायर माइनस वन, नीचे है minus x square minus one, यहाँ पर डोमेन है x less than equals to one और यहाँ पर एक्स की वैल्यू है ग्रेटर देन वन। तो मान लो मैं मेरे को अगर limit निकालनी है, मेरे को अगर limit निकालनी है कि आ, मेरे को चाहिए कि भाई limit x tends to three, इस पर मेरे को वैल्यू फाइंड करनी है, तो पहले मुझे यहाँ पर सिलेक्ट करना पड़ेगा कि मुझे कौन सा फंक्शन यहाँ पर चूज करना चाहिए। अब जैसा कि हमें पता है कि जब आप जैसे लिखते हैं limit x tends to three, इसका मतलब x की वैल्यू थ्री नहीं है, ठीक है, ये तो पता है ना हमें कि x की वैल्यू थ्री नहीं है, थ्री की तरफ हम बढ़ रहे हैं, थ्री की तरफ हम बढ़ रहे हैं, लेफ्ट से बढ़ रहे हैं, राइट से बढ़ रहे हैं, यानी जो वैल्यू है यहाँ पर थ्री से थोड़ा सा कम हो सकता है या थ्री से थोड़ा सा ज़्यादा हो सकता है। अगर मान लो मैं इसमें थोड़ी सी कम वैल्यू कर दूं, 2.9, 2.8, 2.7 ऐसी कुछ मैं वैल्यू ले लूं, तो मेरे पास फंक्शन एक कौन सा मेरे को चूज करना पड़ेगा, जो डोमेन होगा मेरा कहाँ पर शिफ्ट होगा। अगर मैं मान लो 2.9 ले लेता हूँ तो 2.9 का मतलब है कि वो 1 से तो बड़ा हो गई, यानी फंक्शन यही वाला मेरे को लेना पड़ेगा, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा कर दूँ, मतलब राइट साइड पे चला जाऊँ कि 3 से मैं थोड़ा सा ज़्यादा वैल्यू कर लूँ, 3.01 या 3.1, तो ऐसा करने पर भी मेरे पास जो वैल्यू आ रही है वो तो 1 से बड़ी ही आ रही है। यानी जब इससे हमने जो वैल्यू हमने यहाँ पर ले रखी है उससे अगर हमने थोड़ा सा कम किया या उससे थोड़ा सा ज़्यादा किया तो फंक्शन हमारा चेंज नहीं हो रहा, फंक्शन यही वाला हमारा बन रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको यही फंक्शन लेकर सीधा यहाँ पर अप्लाई कर देनी है limit, तो माइनस थ्री का स्क्वायर माइनस वन यानी आ जाएगा वैल्यू माइनस टेन, ठीक है। तो यहाँ पर आप थोड़ा सा कम कर रहे हो या थोड़ा सा ज़्यादा कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ रहा फंक्शन के ऊपर, फंक्शन जैसा आना है वैसा का वैसा ही रहेगा। अगर मान लो मेरे को limit निकालनी हो, यहाँ पर limit एक्स टेंड्स टू मेरे को निकालनी है मान लो जीरो, अगर मैं जीरो में से थोड़ा सा वैल्यू कम करूंगा, अगर मैं जीरो में से थोड़ी सी वैल्यू कम करूंगा तो माइनस जीरो पॉइंट समथिंग हो जाएगा। अगर थोड़ी सी हम बढ़ाएंगे तो प्लस जीरो पॉइंट समथिंग हो जाएगा। लेकिन दोनों सिनेरियो में, दोनों केसेस के अंदर जो वैल्यू आ रही है हमारी वो वन से छोटी ही आएगी। अब वन से छोटी आएगी तो फंक्शन हमारे पास एक ही है, एक्स स्क्वायर माइनस वन, तो यहाँ पर हम फंक्शन लेंगे एक्स स्क्वायर माइनस वन, यहाँ limit अप्लाई कर देंगे। इस तरह से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन क्या हो कि अगर आपको limit निकालनी पड़ जाए एक्स टेंड्स टू वन पर, जो पॉइंट आपको यहाँ पर दे रखा है, जो क्रिटिकल पॉइंट यहाँ पर दे रखा है, अगर उसी पर ही आपको limit निकालनी पड़ जाए तो क्या होगा। यहाँ पर का तो केस हमें समझ में आ गया कि आपने जब ऐसी कोई वैल्यू ली है तो उसमें आप कम करो या ज़्यादा करो तो फंक्शन चेंज नहीं हो रहा, तो कोई दिक्कत नहीं है, जैसे हम क्वेश्चन करते आ रहे हैं उसी तरीके से हम कर देंगे। लेकिन अब प्रॉब्लम आएगी कि जब आप इस पॉइंट पर जाओगे तो इस पॉइंट पर जाने पर क्या होगा, अगर आपने वैल्यू थोड़ा सा कम कर दिया वन से, वन से कम करने का मतलब हो गया कि मान लो माइनस जीरो पॉइंट नाइन समथिंग हो गया, तो वन से कम करेंगे तो फंक्शन हमारा यहाँ पर लाई करेगा, क्योंकि डोमेन एक्स की वैल्यू वन यहाँ पर कह रहा है, तो फंक्शन उसमें ये लाई करेगा। अगर मैं वन से थोड़ा सा इंक्रीज कर दूंगा, यानी वन पॉइंट वन समथिंग ले लूंगा, तो फंक्शन मेरा यहाँ पर चला जाएगा, यानी फंक्शन ये लेना पड़ेगा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब हम कम कर रहे हैं या ज़्यादा कर रहे हैं तो फंक्शन की वैल्यू चेंज हो रही है। तो आपको पहले यहाँ पर चेक करना पड़ेगा कि limit यहाँ पर एग्जिस्ट करती भी है या नहीं करती। सीधा निकालने की ज़रूरत नहीं है, पहले चेक करेंगे कि limit एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। अगर करती है तो वो सॉल्व करेंगे, अगर नहीं करती है तो सॉल्व नहीं करेंगे। अब जब हमने limit वाला कंसेप्ट पढ़ा था तो उसमें हमने क्या समझा था कि जब हम लेफ्ट साइड से जाते हैं, ठीक है, मान लो जैसे ये हमारे पास वन है, अगर हम लेफ्ट साइड से जाते हैं या राइट साइड से आते हैं तो वो एक सेम वैल्यू के ऊपर अगर अप्रोच करती है तो लिमिटिंग वैल्यू उसकी पॉसिबल होती है। तो हम यही हम चेक करेंगे कि जब हम लेफ्ट साइड से जाएंगे तो लिमिटिंग वैल्यू क्या आएगी और जब राइट से आएंगे तो लिमिटिंग वैल्यू क्या आएगी। अगर ये दोनों वैल्यू बराबर हैं और जो ये फंक्शन दे रहा है, ये फंक्शन जो है इसके ऊपर भी अगर वैल्यू हमारी बराबर है तो हम कहेंगे कि limit एग्जिस्ट करती है। अब जो ये लेफ्ट से आते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं left hand limit. Left hand limit. तो लेफ्ट हैंड limit को हम किस तरह से निकालेंगे, हम लिखेंगे limit x tends to a, a मतलब जो भी आपको वैल्यू दे रखी है, जैसे यहाँ पर वन है तो वन की वैल्यू ए हो गई। अब लेफ्ट हैंड limit को शो करने का तरीका क्या होता है, उसके ऊपर एक माइनस लगा देते हैं हम ऐसे, ठीक है। इसका मतलब वन की वैल्यू नेगेटिव नहीं है, इसका मतलब है कि वन में से हम थोड़ा सा कम कर रहे हैं, यानी लेफ्ट हैंड limit के लिए जा रहे हैं। अगर हम राइट हैंड limit की बात करें, राइट हैंड limit, तो इसका मतलब होगा कि limit x tends to a plus. अगर ये लेफ्ट हैंड limit और right hand limit, left hand limit का मतलब हो गया कि हम इसके लेफ्ट साइड से इसको अप्रोच कर रहे हैं, राइट का मतलब हो गया हम राइट से अप्रोच कर रहे हैं, और उसके बाद हम निकालेंगे एक बार डायरेक्ट वैल्यू, डायरेक्ट सब्सटीट्यूशन करके हम वैल्यू निकालेंगे। अगर इन तीनों केसेस में वैल्यू आपकी इक्वल आती है तो हम कहेंगे कि limit एग्जिस्ट करती है, ठीक है। limit एग्जिस्ट कब करेगी, अगर आपके पास left hand limit, right hand limit और डायरेक्ट वैल्यू, अगर ये तीनों बराबर आती हैं तो हम कहेंगे कि limit एग्जिस्ट करेगी।
ठीक है, अगर limit एग्जिस्ट करेगी तो उसकी वैल्यू निकाल देंगे, limit एग्जिस्ट नहीं करेगी तो उसकी वैल्यू नहीं निकालेंगे, निकलेगी नहीं जब एग्जिस्ट नहीं करेगी तो। और ये सेम कंसेप्ट हम continuity में भी यूज़ करने वाले हैं, तो यहाँ पर आप समझोगे यही काम continuity में भी करना है, तो वहाँ से आपको और समझना आसान हो जाएगा चीज़ों को। अब यहाँ पर ये जो क्वेश्चन है, अगर मैं इसकी बात करूँ कि यहाँ पर limit एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी, अगर ये हमें चेक करना है तो ये चेक करने के लिए हम यहाँ पर निकालते हैं लेफ्ट हैंड limit. तो कैसे निकालेंगे left hand limit? Left hand limit, ठीक है, इसमें हमें चाहिए x tends to one, one के ऊपर लगा दो नेगेटिव। अब लेफ्ट हैंड limit का मतलब हो गया कि वन से हम थोड़ी सी वैल्यू कम कर रहे हैं, कम कर रहे हैं तो फंक्शन हमारे पास ये है, तो यहाँ वन पुट करेंगे तो वन माइनस वन यानी जीरो आ जाएगा। अब राइट हैंड limit निकालो, limit x tends to one plus, तो यहाँ पर आपके पास वन प्लस का मतलब हो गया वन से आपने थोड़ी सी वैल्यू ज़्यादा करी, तो थोड़ी सी ज़्यादा करी तो x ग्रेटर देन वन आ गया, यानी फंक्शन ये आया minus x square minus one. अब यहाँ पुट करेंगे तो वन आ जाएगा और ये बाहर माइनस है तो माइनस ही रहेगा, माइनस वन माइनस वन आ गया माइनस टू। अब यहाँ पर तो वैल्यू देख रहे हो जीरो आ रही है, यहाँ पर वैल्यू देख रहे हो माइनस टू आ रही है, इसका मतलब इस केस में limit एग्जिस्ट करेगी नहीं। अब लेफ्ट से जा रहे हो तो कुछ और वैल्यू आ रही है, राइट से आ रहे हो तो कुछ और वैल्यू आ रही है, तो limit इसकी एग्जिस्ट नहीं करेगी। अगर ये दोनों बराबर आ जाते हैं तो फिर आपको डायरेक्ट वैल्यू डाल के देखना है। अब डायरेक्ट वैल्यू डालने के लिए कौन सा फंक्शन लोगे जिसमें आपको इक्वल्स टू का साइन दिया हुआ है, इक्वल्स टू का साइन इसमें दिया हुआ है तो डायरेक्ट वैल्यू आप इसमें डालोगे एक्स की जगह वन, तो वन माइनस वन जीरो आएगा। लेकिन वो तब करने की ज़रूरत है जब ये दोनों बराबर आ जाए। अगर ये दोनों बराबर आ जाए तो फिर तीसरी वैल्यू चेक करो, डायरेक्ट वैल्यू डायरेक्ट सब्स्टिट्यूशन करके। अगर ऐसा होता है तो limit एग्जिस्ट करेगी, नहीं होता है तो limit एग्जिस्ट नहीं करेगी। अब इसी टाइप के क्वेश्चन आपको एक्सरसाइज में करने हैं। तो अगर हम क्वेश्चन नंबर 14 लेते हैं, क्योंकि 13 क्वेश्चन तक ऑलरेडी हम कर चुके हैं, तो 14 क्वेश्चन में आप कहते हैं कि यहाँ पर यही पूछ रहा है आपसे कि limit एग्जिस्ट कर रही है या नहीं कर रही है। तो हमने क्या करा, यहाँ पर limit निकाली, हमने यहाँ पर निकाली limit x tends to one minus. One minus का मतलब हो गया कि x की वैल्यू हम वन से थोड़ा सा कम कर रहे हैं। अगर हम x की वैल्यू वन से कम कर रहे हैं तो ये वाला फंक्शन आपके पास आ गया, ये आ गया वन प्लस एक्स स्क्वायर। अब यहाँ पर आप limit अप्लाई करेंगे तो वन माइनस वन प्लस वन का स्क्वायर, तो इसकी वैल्यू तो आ गई टू। अब हम राइट हैंड limit निकालते हैं, तो राइट हैंड limit में फंक्शन आएगा हमारे पास टू माइनस एक्स, क्योंकि आप वन से थोड़ा सा वैल्यू इंक्रीज कर रहे हो, इंक्रीज करने का मतलब है ग्रेटर देन वन पर आ गए, तो फंक्शन आया टू माइनस एक्स। अब यहाँ वन पुट करेंगे तो टू माइनस वन आंसर आ गया वन। अब यहाँ पर वैल्यू टू आ रही है, यहाँ पर वैल्यू वन आ रही है, तो यहाँ दिखाओ कि जो limit है वो बराबर नहीं आ रही, is not equals to limit x tends to one plus, इसका मतलब है कि limit डज नॉट एग्जिस्ट।
तो बस इस तरीके से आपको चेक करना है इसमें कि limit एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी। अगर हम सेकंड क्वेश्चन में जाएं तो वहां पर भी आपसे ये कह रहा है कि show that limit f x does not exist, मतलब जीरो पर यहाँ limit एग्जिस्ट नहीं कर रही है, पहले ही बता रहा, बस आपको शो करना है। तो आपने यहाँ पर लिया लेफ्ट हैंड limit, तो लेफ्ट हैंड limit यानी जीरो से आपने वैल्यू थोड़ा सा कम करी, कम करने का मतलब है x की वैल्यू लेस देन जीरो आ गई, तो फंक्शन आ गया x माइनस वन। पुट करो यहाँ पर zero minus one, minus one आ गया। अगर आप राइट हैंड साइड में जाते हो यानी राइट हैंड limit के लिए जाते हो तो फंक्शन आ गया x प्लस वन। अब यहाँ पर आप limit अप्लाई करोगे तो जीरो प्लस वन, तो ये आ गया वन, ये आ गया माइनस वन, इसका मतलब है कि limit यहाँ भी एग्जिस्ट नहीं करेगी। क्वेश्चन नंबर 15 में कहता है कि इवेल्युएट करना आपको limit x tends to 2। अब limit x tends to 2 पर जब हम इवेल्युएट करेंगे तो हम देखते हैं कि भाई हमें कौन सा यहाँ पर फंक्शन लेना है। तो 2 में हमने देखा कि अगर हम 2 में से वैल्यू थोड़ा सा कम करेंगे या थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे तो कहाँ पर फंक्शन आता है, उसमें चाहे आप 2 से कम करो थोड़ा सा या 2 से ज़्यादा करो, limit आपकी यहाँ पर रहेगी, मतलब x की जो वैल्यू है वो 0 से बड़ी रहेगी। अगर मैं 1 से कम करूँगा तो 1.9 ले लिया मान लो, तो 0 से तो बड़ा ही है। अगर मैंने यहाँ पर 2 से थोड़ा सा ज़्यादा कर दिया तो 2.1, वो भी 0 से बड़ा है। तो दोनों केसेज में जब सेम ही फंक्शन आ रहा है तो आपको अलग अलग निकालने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधा यहाँ पर limit अप्लाई कर दो, 2 इंटू में 2 प्लस में 5, आंसर आ गया आपका 9। ठीक है, अब जो सेकंड पार्ट है इसका, सेकंड पार्ट में यहाँ पर कहता है कि limit x tends to minus three, तो माइनस थ्री में अगर हम वैल्यू थोड़ा सा कम करेंगे, थोड़ा सा कम करेंगे या थोड़ा सा ज़्यादा करेंगे, माइनस थ्री से कम करा या ज़्यादा करा तो हमारा डोमेन यहाँ पर रहेगा, x की वैल्यू लेस देन 0 रहेगी। अब x की वैल्यू लेस देन 0 रहेगी तो फंक्शन आएगा आपके पास थ्री एक्स माइनस वन, तो फंक्शन आया थ्री एक्स माइनस वन, यहाँ पर अप्लाई करा आपने तो आंसर आ गया आपका माइनस टेन। ठीक है, ये limit निकल गई, ये limit निकल गई। अब पूछ रहा है कि आपसे कि जीरो पर एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी, एग्जिस्ट करेगी या नहीं करेगी, वो आपको लगभग हर हर क्वेश्चन में इसी पॉइंट पर बताना होता है जो आपको यहाँ पर दिया हुआ है। तो हम निकालते हैं यहाँ पर लेफ्ट हैंड limit निकालते हैं। अब जीरो पे जब आप लेफ्ट हैंड limit निकालोगे मतलब वैल्यू आपने जीरो से कम कर दी है, कम करने का मतलब है फंक्शन बनेगा थ्री एक्स माइनस वन।
three x minus one. तो यहाँ limit अप्लाई करोगे तो आ जाएगा zero minus one minus one आ गया, ठीक है। अगर आप निकालते हो limit x tends to zero plus यानी राइट हैंड limit, तो राइट हैंड limit में जो फंक्शन आपके पास बन रहा है, जीरो से आपने वैल्यू को थोड़ा सा इंक्रीज कर दिया तो फंक्शन बनेगा टू एक्स प्लस फाइव, और यहाँ पर आपने limit x की जगह जीरो पुट करी तो जीरो प्लस फाइव आंसर आ गया फाइव, ठीक है। तो यहाँ से माइनस वन आ रहा है, यहाँ से प्लस फाइव आ रहा है, इसका मतलब limit x tends to zero does not exist. Question number 16 देखिए, 16 में कहता है कि find k so that the limit x tends to two f x may exist where f x equals to this. अब यहाँ पर ये जो k आ रहा है ना, इस k की वैल्यू आपको फाइंड करनी है और limit के बारे में आपको बता के चल रहा है कि limit यहाँ पर एग्जिस्ट करती है। तो limit जब एग्जिस्ट करेगी तो इसका मतलब जो लेफ्ट हैंड limit है, राइट हैंड limit है और डायरेक्ट वैल्यू तीनों आपस में बराबर होने चाहिए, ठीक है। अगर यहाँ पर कहता है कि if limit x tends to two f x exist then left hand limit equals to right hand limit equals to direct value, ये तीनों आपस में इक्वल होने चाहिए। तो जब आप लेफ्ट हैंड limit निकालोगे, यहाँ पर जो वैल्यू आप निकालोगे तो पहले आपको फंक्शन चूज करना पड़ेगा, कौन सा फंक्शन लेना है। तो आपने दो से जब कम करा तो x की वैल्यू लेस देन टू आ गई, तो लेस देन टू पर आपके पास फंक्शन आ रहा है फोर एक्स माइनस फाइव। और जब आप राइट हैंड limit लोगे यानी x की वैल्यू टू से थोड़ा सा बड़ा कर दोगे तो आपके पास फंक्शन बनेगा x minus के। और अगर आप डायरेक्ट वैल्यू पुट करते हो, x की वैल्यू जब टू होती है तो फंक्शन आपके पास बनता है फोर एक्स माइनस फाइव यानी फोर इंटू में टू माइनस फाइव। अब यहाँ पर आप वैल्यू पुट करो, फोर इंटू में टू माइनस फाइव, इधर आ गया आपके पास x minus x की जगह आ गया टू माइनस के, और ये वैल्यू आपके पास आ जाएगी एट माइनस फाइव यानी थ्री, और यहाँ से भी वैल्यू आ रही है थ्री, यहाँ से भी वैल्यू आ रही है आपके पास थ्री। तो यहाँ से एक चीज़ और हमें क्लियर दिख रही है कि जब आपके पास इक्वल्स टू का साइन यहाँ पर डोमेन के अंदर दे रखा हो, चाहे इसके साथ या इसके साथ, तो आपको ये अलग से निकालने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो ये वाली वैल्यू है वो यहाँ पर आ ही जाएगी। हाँ, अगर इक्वल्स टू के लिए आपको अलग ही फंक्शन दे रखा हो, जैसे पिछले क्वेश्चन में था, यहाँ पर इक्वल्स टू के लिए एक डिफरेंट फंक्शन था, तो यहाँ पर आपको निकालने की ज़रूरत पड़ती अगर ये दोनों बराबर आ जाती तो। लेकिन उस क्वेश्चन में अगर आप बराबर जैसे मैंने अभी लिखा है ऐसे लिख दोगे ठीक है, नहीं लिखोगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है।
तो यहाँ से आप सॉल्व करोगे, माइनस के को इधर ला जाते हैं और टू थ्री को इधर लाते हैं तो के की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन। अब चाहे आप इसको इसके बराबर रख लेते हैं या इसको इसके बराबर रख लिया, दोनों से वैल्यू आपकी सेम ही आनी है, ठीक है। माइनस वन आनी है तो वहाँ से भी माइनस वन ही आनी है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है, इसमें कहता है कि show that limit x tends to zero f x does not exist. यहाँ पर शो करना है कि limit एग्जिस्ट नहीं करती है। तो इसके लिए हम फिर वही लेफ्ट हैंड limit निकालते हैं, राइट हैंड limit निकालते हैं। लेकिन उसके लिए आपको यहाँ फंक्शन में देखो कि आपको यहाँ दिया हुआ है x not equals to zero, तो x की वैल्यू जीरो से अगर हम कम कर दें तो भी यही फंक्शन है, जीरो से ज़्यादा करते हैं तो भी यही फंक्शन है। लेकिन इस फंक्शन में यहाँ पर मॉड लगा हुआ है, तो इस मॉड को हटाकर थोड़ा फंक्शन को मॉडिफाई करो। अब मॉड फंक्शन में हमेशा ये होता है कि अगर आप उसका मॉडुलस साइन हटाते हो तो दो वैल्यू आती है, माइनस की आती है, एक प्लस की आती है। अगर माइनस वाली वैल्यू आप लोगे, ये माइनस तो ये आ गया, इस x की जगह हटाकर अगर मैं माइनस एक्स लिखता हूँ तो इसका मतलब है कि जो डोमेन है यहाँ पर वो लेस देन जीरो होगा। और अगर मैं इसकी जगह साइन हटाकर प्लस लिख देता हूँ तो इसका मतलब है कि इसका डोमेन ग्रेटर देन जीरो होगा। अगर आप माइनस में लिखोगे मॉडुलस हटाकर तो डोमेन हमेशा लेस देन जीरो रहेगा, और अगर आप प्लस में करोगे तो ग्रेटर देन जीरो रहेगा। उसके अलावा वैल्यू आपको दे रखी है माइनस टू। यहाँ से इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, आ जाएगा टू एक्स अपॉन में एक्स, तो टू एक्स अपॉन में एक्स का मतलब टू आ गया, यहाँ से कैंसिल हो गया जीरो, इधर से माइनस टू, तो यहाँ पर आ रहा है लेस देन जीरो, यहाँ पर आ गया ग्रेटर देन जीरो और यहाँ पर आ गया इक्वल्स टू जीरो। अब तीनों के लिए अलग अलग फंक्शन है। अगर लेस देन जीरो और ग्रेटर देन जीरो पर अगर हमारी वैल्यू सेम आ जाएगी तो फिर हम इस वैल्यू को भी अलग से चेक करेंगे कि ये बराबर आ रही है या नहीं आ रही है। तो पहले आप लेफ्ट हैंड limit निकालो। तो लेफ्ट हैंड limit में आप देखोगे कि भाई एक्स की वैल्यू आपने जीरो से थोड़ा सा कम करा है, तो कम करने का मतलब है कि आपके पास फंक्शन आएगा टू। अब यहाँ पर एक्स तो कहीं है ही नहीं, तो अगर आप यहाँ पर जीरो पुट करोगे भी तो भी आंसर टू रहेगा। और जो राइट हैंड limit है उसका मतलब हो गया कि जीरो से आपने वैल्यू थोड़ा सा इंक्रीज कर दी है, इंक्रीज करने पर फंक्शन आया हमारे पास जीरो, तो यहाँ से वैल्यू आ गई जीरो। आप देख रहे हो कि ये दोनों बराबर नहीं है, तो तीसरे इस वैल्यू की आपको ज़रूरत ही नहीं है। अब आप यहाँ पर दिखा देना, because limit x tends to left hand limit for zero and right hand limit for zero is not equal, तो इसका मतलब limit एग्जिस्ट करेगी नहीं।
तो इस तरह से इसी क्वेश्चन के साथ ही ये जो एक्सरसाइज है हमारी ये फिनिश होती है। आई होप आप लोगों को क्लियर हो चुका होगा कि limit का कंसेप्ट क्या होता है, कैसे इसको यूज़ करना होता है। जो नेक्स्ट क्लास होगी हमारी उसमें एक्सरसाइज 10.2 करेंगे। उसके जो कंसेप्ट है वो ऑलरेडी मैंने पिछली जो सबसे पहली क्लास थी उसके अंदर उसके भी सारे फार्मूलेज बता दिए थे। तो आई होप कि आप लोगों ने वो याद कर लिए होंगे। नहीं याद करें तो अब इस काम को करने के बाद 10.1 को फिनिश करने के बाद उनको भी याद कर लो, ताकि नेक्स्ट वीडियो आने से पहले आपको सारे फार्मूले अच्छी तरह से याद हों। आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks to all of you.